आज फिर एक नई वीडियो आपके समने लेकर आया हूं आज हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि जो अपकमिंग फॉन से हैं वो कौन-कौन से हैं आज जो हम बात करने वाले हैं जिस फॉन के बारे में उस फॉन का नाम है इन्फिनिक्स नोट 7 जो की काफी ज्यादा पॉपुलर फॉन रह चुका है और भार वाले देशों में ये लॉन्च भी हो चुका है और इंडिया में जो इसकी launching होने वाली है वो होने वाली है 12 August 2020 हो जो की काफी जादा अच्छा phone होने वाला है और जो इस phone का budget है वो भी बहुत जादा कम है जो इस phone का budget है वो only 10 to 12K है जो की इस prime range में अभी तक का सबसे best phone होने वाला है तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने जब पहले एक बर हम इसके look और design को देख लें और फिर बात करते हैं इसके key performance और इस phone में क्या क्या advantage है चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं जैसा कि दोस्तों आपने देखा जैसा कि दोस्तों आपने देखा इस phone का जो look है कितना ज़्यादा attractive है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके display की display में जो material यूज किया गया हो है वो किया गया हो है IPS screen का साथ में दोस्तों screen को protect करने के लिए इसमें यूज किया गया हो है gorilla class का और साथ में दोस्तों अगर हम इसकी pixel density की बात करें तो जो इसकी pixel density है वो है 258 ppi जो की under 10 के best होने वाली है साथ में दोस्तों भी बात करें इसके touch screen की touch screen में जो इसका material यूज किया गया हो है इसे बनाया गया है capacitive touch जो की काफी ज्यादा अच्छा है साथ में इसकी performance को काफी ज्यादा smooth बना देता है अब बात करते हैं दोस्तों इसके performance की performance की बात दोस्तों करें तो सबसे पहले बात करेंगे हम इसके chipset के बारे में जो इसमें chipset यूज किया गया हुआ है वह किया गया हुआ है MediaTek Helio G70 जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो यह chipset है काफी ज्यादा advanced है इसके processor की तो इसमें जो processor यूज किया गया हुआ है वह किया गया हुआ है Octa4 का वह भी 2GB की clock speed के सांथ सांत में इसमें जो mixer दिया गया हुआ है वह दिया गया है Cortex A75 जो की काफी ज्यादा अच्छा होने वाला है सांत में इसके architecture की बात करें वह है 64 bit जो की काफी ज्यादा अच्छा है और इसमें graphics भी काफी ज्यादा advance दिये गये हुए दोस्तों इसके storage की बात करते हैं सबसे पहले इसमें जो storage दी गई हुई है जो RAM दी गई हुई है वो दी गई हुई है 6GB साथ में जो ROM दी गई हुई है 128GB साथ में हम इसकी memory को 2TW तक expand कर सकते हैं with help of microSD जो की इस range में काफी ज्यादा अच्छा होने वाला ह दोस्तों camera की बात करें सबसे पहले बात करते हैं इसकी जो camera setup है वो कौन सा है इसका जो camera setup है वो है auto powerhouse यानि की fixed setup और साथ में ही इसमें back camera में triple camera का use किया गया हुआ है जो की है 48MP, 2MP और 2MP साथ में ही दोस्तों front में इसमें 16MP का camera दिया गया हुआ है जो की काफी ज्यादा बात करें वो भी काफी ज्यादा लाजवाव है जो इसका image resolution है वो है 1000 x 6000 जो की under 10k में काफी ज्यादा अच्छा है और साथ में दोस्तों बात करें इसमें camera के बारे में कि इसमें क्या-क्या इसनोंने advanced feature दिये हुए इसमें इनोंने इस budget में ISO control के साथ साथ है HDR mode भी दिया जो की इस range में काफी ज्यादा अच्छी है बैटरी में जो material का reuse किया गया हुआ है वो किया गया हुआ है lithium है जो की काफी ज्यादा अच्छी है साथ में दोस्तों इसमें fast charging भी दी गई हुई है वो भी network की connectivity के हिसाब से जदी हम 2G का use करते हैं तब इसका standby time 45 hour हो जाता है जो क काफी ज्यादा अच्छा है जदी हम 3G mode में यूज करते हैं इस phone को तो इसका standby time 40 hour हो जाता है जदी हम इसको 4G में यूज करते हैं तो इसका standby time 36 hour हो जाता है जो की इस range के लिए काफी ज्यादा अच्छा होने वाला है तो दोस्तों अब इस phone के key advantage आपको दिख रहे होंगे कि इस phone में कितने ज़्यादा advantage है तो दोस्तों यदि आप कोई नया phone buy करना चाह रहे हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा option है और दोस्तों 10K के हिसाफ से ये phone काफी ज़्यादा popular होने वाला है I hope जितने भी viewers हैं उन्हें ये बहुत ज़्यादा पसंदा है तो दोस्तों हम मिलते हैं नई वीडियो में नई content के साथ तक तक के लिए stay home stay safe